इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. G-ROX CR 12.5 Tablet is a type of antidepressant belonging to the selective serotonin reuptake inhibitor, यानि की SSRI group of medicines. इसका इस्तेमाल depression और anxiety से जुड़ी समस्याएं जैसे obsessive-compulsive disorder और panic disorder के इलाज के लिए किया जाता है. G-ROX CR 12.5 Tablet helps many people to recover from depression by improving their mood and relieving anxiety and tension. It can be taken with or without food इसे भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जा सकता है. Dose और कितनी बार आपको इसकी जरूरत है यह आपके doctor द्वारा बताए जाएंगे ताकि आपको अपने लक्षनों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके. डॉक्टर आपको कम खुराक से शुरू कर सकता है और धीरे-धीरे इसे बढ़ा सकता है. अपने डॉक्टर से बात किये बिना दोजन बदलें या इसे लेना बंद न करें. चाहे आप अच्छा महसूस कर रहे हों. ऐसा करने से आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है या आपको अप्रिय विड्रॉल लक्षन यानि की एंग्जाइटी, बेचैनी, घबराहट, चक्कर, सोने में परेशानी आदी हो सकते हैं. अधिक्तम लाब प्राप्त करने के इस दवा को नियमे तौर पर लें तथा हर दिन एक ही समय पर लें. अगर आपको सोने में परेशानी हो रही है तो आपका डॉक्टर आपको इसे सुभा लेने की सलाह दे सकता है. आपको बहतर महसूस करना शुरू होने में कुछ सब्ताह लग सकते हैं. Some common side effects of G-Rox CR 12.5 tablet include nausea, fatigue, dry mouth, loss of appetite, increased sweating, dizziness, nervousness, tremors, insomnia, यानी की, difficulty in sleeping, and constipation. कम sexual drive, देर से स्खलन और erectile dysfunction जैसे, sexual side effect भी देखे जा सकते हैं. अगर आप अचानक से कोई असामान्य mood का बिगड़ना या खुद को नुकसान पहुंचाने वाले विचार विक्सित करते हैं, तो तुरंत अपने डॉक्टर को बता दे. इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको epilepsy, यानी की, दौरों का विकार या, fit, diabetes, liver या, kidney का रोग, हिर्दै संबंधी समस्याएं या, ग्लुकोमा है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. ये आपके इलाज को प्रभावित कर सकती हैं. गर्भवती या, स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए. कुछ हन्य दवाएं इसके काम करने के तरीके को प्रभावित कर सकती हैं. विशेश रूप से अन्या एंटीड और माव इन्हीबिटर्स नामक दवाएं. कृपया अपने डॉक्टर को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जिन्हें आप सुरक्षित रहने के लिए ले रही हैं. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडिय करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.